Hey guys, welcome back to Garam gossip. आज हम since whisper of guilt के बारे में review और उसके hot scenes के timing के बारे में detail हम बताने वाले हैं। पहले हम जाएंगे इसके Castline के ऊपर, उसके बाद डिटेल्स, उसके बाद hot scenes के timing के ऊपर और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे इसकी बेसिक Storyline और इसके review के बारे में। So let's come upon its cast line. इसमें Tridha Choudhury ने रूमी का रोल प्ले किया। Coming come on its details, ये रिलीज हुई थी बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को। इसके टोटल आठ एपिसोड रिलीज हो चुके हैं, जिसका अभी एक ही सीजन आया है जो आपको देखने के लिए मिलेगा क्राइम ड्रामा इस जॉनर में, जो अवेलेबल है आपको बंगाली लैंग्वेज में। देखने के लिए आपको Addatimes के वेब सीरीज या ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर जाना पड़ेगा। इसके I am D B rating अभी तक not available है, पर एवरेज लेंथ हम बता सकते हैं, जिसकी एवरेज लेंथ हर एपिसोड की ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स पर डिफर करती है। So let's come upon its hot scenes के timing के ऊपर। पहला आता है एपिसोड फोर में eighteen minutes and fifty six seconds पे निशिकिता दास का एक पैशनेट स्मैक लिप सीन दिखाया गया। और लास्ट आता है एपिसोड एट में सिक्सटीन मिनट्स पे एक एक्ट्रेस का एक पैशनेट अफेक्शन सीन दिखाया गया है। So let's come upon its basic story line. तो Storyline कहती है कि जहाँ पर एक अलग सा फैन बेस चल रहा था इस वेब सीरीज के ऊपर, तो हमने इस पर पूरा का पूरा review बना दिया है। तो ये एक्चुअली एक खून हो जाता है। तो कहानी की शुरुआत होती है जहाँ पर एक मर्डर हो जाता है और रूमी नाम की एक लड़की कैब में जा रही होती है। वहाँ पर हमें देखते हैं कैसे वो रूमी को एक लड़की मिलने वाली थी, कुछ बहुत ज़्यादा एक खुलासा करने वाली थी, पर वो शायद से नहीं कर पाती क्योंकि वो लड़की गायब हो जाती है, पर उसका मर्डर हो जाता है। दूसरे दिन हमें पता चल जाता है। अब रूमी और उसका पति दोनों भी मिलकर एक केस पे काम कर रहे होते हैं, जहां पर वो एक लीड फॉलो करते हैं। वो लीड था एक रिंग और एक कार्ड, जहां पर हमें दिखाया जाता है कि कैसे उस कार्ड पर एक अलग सा डिजाइन था और उस डिजाइन से बहुत सारे इलीगल काम कर रहे थे। तो बहुत सारे मनी ट्रांजैक्शंस हो रहे थे उस आ, कार्ड को स्कैन करके, पर कैसे हो रहे थे वो नहीं मालूम था। रूमी का पति जो था बहुत ही ज़्यादा डायलामा में चला गया था, क्योंकि वहाँ पर एक बहुत बड़ा एक पोजीशन होल्डिंग कर रहा था और पोजीशन होल्ड करते करते वो फायर कर देता है, एक अलग सी लड़की को लग जाता है और वो लड़की उसके ही दोस्त के बेटे की गर्लफ्रेंड होती है। तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा उसका जो फ्रेंड का जो बेटा वो बहुत ज़्यादा डायलेमा में चला जाता है और वो उससे दूर रहने लगता है, सबसे दूर रहने लगता है। वहाँ पर हमें पता चल रहा था कि कैसे उन दोनों दोस्तों की दूरियां कैसे आई थी। और फिर से वो ज्वाइंट करता है और ज्वाइंट करते ही उसके सामने बहुत सारी चीज़ों का खुलासा हो जाता। एक केस पर उसने काम करना चालू किया था, उस केस को उसने शायद से क्लोज किया था, पर ऐसा नहीं हुआ, वो क्लोज नहीं हुआ केस और फिर से रिवाइंड हुआ और ये फिर से अब रूमी का पिताजी का मर्डर हुआ था, तो वो किसने किया था वो भी लिंक रूमी ने अब इस केस से लगाया था, क्योंकि वो सेम ही क्यू आर कोड चल रहा था। अब इसका खुलासा करने के लिए सब लोग जुट जाते हैं। रूमी अपने यहाँ पर बहुत सारे चीज़ों का ओपन करती है, माइंडसेट ओपन करती है, जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि कैसे हर एक चीज़, हर एक पार्ट को हर एक नज़रिए से वो देख रही थी, पर उसके सामने कुछ ऐसे सिनेरियो नहीं आ रहे थे, क्योंकि उसने एक लड़की को भेजा था अंदर, उसने भी ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे पाई क्योंकि वो भी किडनैप हो गई। अब यहाँ पर उसे पता चल जाता है कि वो जो लड़की को जिसने शूट किया था, जो उसके दोस्त की बेटी की गर्लफ्रेंड थी, वो ड्रग रैकेट में इन्वॉल्व थी। बहुत सारा ब्लैक मनी वो कैरी कर रही थी, शायद से बहुत सारा ब्लैक मनी का जो सिनेरियो था वो कैरी कर रही थी, और वो कैरी करते करते एक पॉइंट पे आ गई कि वो पकड़ी जाने वाली थी। पकड़ी जाने के टाइम पर ही शायद से उसे शूट कर दिया रूमी के हस्बैंड के। अब शूट हो करने के बाद उसको बहुत बुरा लगता है। वो खुलासा जब हो जाता है तब हमें एक एक पार्ट रिवील होने लगता है कि रूमी को भी पता चल जाता है कि उसका पिताजी को जो मारने वाला था वही इन कातिलों के पीछे चल रहा है, वही स्ट्रक्चर चल रहा है। वो हर एक बंदे को फॉलो करते हैं और उन्हें एक लीड मिल जाती है। लीड ऐसी थी कि वो एक आदमी को पकड़ लेते जिससे वो इंफॉर्मेशन ओपन होने वाली थी। अब उसके पीछे तो वो चली जाती है। तब यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो भी आदमी का जो सिनेरियो था वो उसने ओपन कर दिया था और उसको मार दिया था। रूमी जब वहाँ पर चली जाती है तब उसे कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, क्योंकि वो पहले से ही वहाँ पर मारा हुआ था। उसको मारने के लिए एक और आदमी आया था पर उसको भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाती। उसको रूमी मिल जाती है पर वो उसको भी शायद से कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी। ये सब कुछ इंफॉर्मेशन की बैटल में सब कुछ ये चल रहा था, पर किसी को कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाती। पर उसका हस्बैंड बहुत ही ज़्यादा शातिर था, उसने सब कुछ एक एक चीज़ को मैनेज करके रखा था। और वहाँ पर हमें पता चल जाता है कि कैसे वो एक गवाह खोज लेता है और उस गवाह के पीछे चला जाता है। उस गवाह को वो स्पॉट आउट करता है क्योंकि वो हर बार किसी न किसी को टारगेट करके मार रहा था। अब यहाँ पर हमें पता चला कि कैसे उस गवाह को वो पकड़ लेता है और पकड़ने के बाद रूमी अपने यहाँ पर चले जाते हैं घर पे, और घर पे जाने के बाद हमें पता चलता है कि उसके जो नाना या चाचा थे शायद से वो उसमें इन्वॉल्व थे। अब उसका हस्बैंड एक एक चीज़ को क्लैरिफाई करने लगता है कि क्यों ये सब कुछ हो रहा था। तब वहाँ पर हमें पता चलता था कि जब पाँच सौ और हज़ार के नोट बैन हुए थे इंडिया में, तब उनके पास कोई भी जरिया नहीं था मनी एक्सचेंज करने के लिए। तब उन्होंने प्रोस्टिट्यूट का सहारा लेकर उस चीज़ को बढ़ावा दिया या उस चीज़ को वो आगे लेके चले गए, जहाँ पर हमें पता चल रहा है कि कैसे हर एक चीज़ को वो बहुत बारीकी से प्लान करके एग्जीक्यूट कर रहे थे, बहुत बारीकी से प्लानिंग कर रहे थे। इस वजह से वो हाथ में नहीं आ रहे थे किसी के भी। अब इस चीज़ को वाइट में कन्वर्ट करने के लिए प्रोस्टिट्यूट्स, ड्रग्स, ये सब कुछ चीज़ों का आधारा नहीं ले सकते, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों के ट्रांजैक्शंस को अकाउंट में डालकर उनसे पैसे लेते थे और उनसे काम करवाते थे। तो इस वजह से बहुत सारा पैसा उनके पास आ गया था। अब वो रखे कहाँ पर, इस वजह से बहुत ज़्यादा इन चीज़ों का क्यू आर कोड का यूज़ करके सब कुछ ट्रांजैक्शन कर रहे थे। इनका पता चलने के बाद वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाती है क्योंकि उसका खुद का चाचा इसमें इन्वॉल्व था और उन, उन्होंने पिताजी को इसलिए मारा था क्योंकि इनके बारे में उसके पिताजी को पता चल गया था। और इसी मिक्स फीलिंग के साथ ये जो पार्ट है, ये जो सीजन है, यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। Thank you for watching this video. बाकी का जो भी कुछ है वो हमारा ए आई आपको सब कुछ डिटेल में बता ही देगा।
Thanks video पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं, same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.